नमस्कार स्टूडेंट, मैं मिस ज्योति आपका स्वागत करती हूँ HSSC exam channel पर। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने हरियाणा के पड़ोसी राज्य की वीडियो डाल दी है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप उसे ज़रूर देखना। आज हम एनसीआर क्षेत्र के बारे में जानेंगे। तो एनसीआर तो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि एनसीआर की फुल फॉर्म होती क्या है। तो एनसीआर की फुल फॉर्म होती है नेशनल कैपिटल रीजन। क्या होती है? नेशनल कैपिटल रीजन, यानी कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र। और अगर इसके पीछे पी भी लगा दिया जाए तो क्या बन जाएगा हमारा? प्लानिंग बोर्ड। तो एनसीआरपीबी की स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी 1985 को। और इसका उद्देश्य क्या था, यानी कि इसका मोटिव क्या था? तो इसका मोटिव था इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित करना एवं उद्योगों को बढ़ावा देना, ये इसका उद्देश्य था। और एनसीआरपीबी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो एनसीआरपीबी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। कहाँ पर है? नई दिल्ली में। आगे हमारा भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्र हरियाणा राज्य का एनसीआर में शामिल है, वो कितना है? पच्चीस हज़ार तीन सौ सत्ताईस किलोमीटर स्क्वायर। ध्यान रखना ये बात कि भारत राज्य में तीन राज्य ऐसे हैं जिनमें एनसीआर क्षेत्र है और उन तीन राज्यों में सबसे ज़्यादा क्षेत्र हरियाणा राज्य का है। ठीक है, आगे हमारा हरियाणा का 57 परसेंट भाग दिल्ली एनसीआर में आता है। ठीक है, एनसीआर क्षेत्र में पूरे भारत के तीन राज्य आते हैं और उन तीन राज्यों के चौबीस जिले आते हैं। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है कि तीन राज्य आते हैं पूरे इंडिया के और उस इंडिया में से उन तीन राज्यों में से चौबीस जिले आते हैं। और सबसे ज़्यादा राज्य का कौन सा हिस्सा आता है? हरियाणा राज्य का हिस्सा आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा, तो देखिए ये कौन कौन से तीन राज्य आते हैं। एक आता हमारा हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। ये हमारे तीन राज्य आते हैं पूरे भारत के, ध्यान रखना है, हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। तो अब हम राजस्थान के राज्य जानेंगे, ज़िले जानेंगे कि राजस्थान में कितने ज़िले आते हैं। तो राजस्थान के दो ज़िले आते हैं, एक आता हमारा अलवर और एक आता हमारा भरतपुर। उसके बाद हम यूपी के जानेंगे। यूपी के आठ ज़िले आते हैं, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बागपत, बुलंदशहर, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, शामली और हापुड़। ये आठ ज़िले आते हैं। दोबारा से देखिए, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बागपत, बुलंदशहर, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, शामली और हापुड़, ये आठ डिस्ट्रिक्ट आते हैं। देखिए पहले दो मैं से, फिर ब से, ग से और श और है, याद रख लेना आप। और अब हरियाणा के <clears throat> चौदह ज़िले आते हैं। कितने ज़िले आते हैं? चौदह। चौदह ज़िले याद रखना थोड़ा मुश्किल है, तो हम जो आठ ज़िले नहीं आते हैं। पूरे हरियाणा में बाईस ज़िले हैं, चौदह और आठ बाईस हो जाएँगे। तो चौदह हमें याद रखने में थोड़ी मुश्किल होगी, तो हम आठ ज़िले जो नहीं आते हैं वो याद रख लेंगे। और वो कौन कौन से हमारा हिसार, फतेहाबाद, सिरसा, कैथल, कुरुक्षेत्र, अम्बाला, पंचकूला और यमुनानगर। ये आठ ज़िले हैं जो कि दिल्ली एनसीआर में नहीं आते हैं और बाकी के जो चौदह ज़िले बच गए वो दिल्ली एनसीआर में आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एनसीआरपीबी के द्वारा दिल्ली एनसीआर के अंतर्गत आने वाले जिलों की तर्ज पर भारत के नौ जिलों को विकसित करने के उद्देश्य से काउंटर चुंबक क्षेत्र बनाया गया है और इस काउंटर चुंबक क्षेत्र में हरियाणा के दो जिले शामिल हैं। देखो नौ टोटल कितने हैं पूरे भारत के? नौ, और उन नौ में से दो जिले हरियाणा के हैं और वो कौन कौन से हैं? एक है हिसार हमारा और एक है हमारा अम्बाला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा हरियाणा में land locked. Land locked English में कहते हैं और इसको हिंदी में कहते हैं भू अविष्ठित, और इसको स्थलबद्ध भी कहते हैं और स्थल अवरुद्ध भी कहते हैं। तो कितने ज़िले हैं ये? टोटल दो ज़िले हैं। तो देखिए लैंड लॉक्ड क्या होता है? जिसका कोई बाहरी पड़ोसी ना हो। और हमारे हरियाणा में चरखी दादरी बनने से पहले सिर्फ रोहतक ऐसा ज़िला था जिसकी सीमा किसी अन्य राज्य से नहीं लगती थी, परंतु 2016 में चरखी दादरी को बनाया गया है भिवानी से अलग करके, तो अब हमारा चरखी दादरी भी हो गया है जिसकी सीमा किसी अन्य राज्य से नहीं लगती है। तो हरियाणा में लैंड लॉक्ड कितने ज़िले हैं? दो ज़िले हैं। वो कौन कौन से हैं? हमारा रोहतक और चरखी दादरी। ठीक है, हरियाणा में ऐसा ज़िला जिसकी सीमा तीन राज्यों के साथ लगती है, तो वो है हमारा यमुनानगर, उसकी सीमा लगती है हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और यूपी। ठीक है, देखिए हरियाणा में ऐसा ज़िला जिसकी सीमा तीन राज्यों से लगती है, तो <clears throat> देखिए ऐसे करके कुछ इस टाइप से हमारा हरियाणा होगा। तो यहाँ पर जो यमुनानगर है, तो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश से, यहाँ पर यूपी से और यहाँ पर उत्तराखंड से यमुनानगर की सीमा लगती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा हरियाणा का ऐसा जिला जिसकी सीमा दो पड़ोसी राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है, तो ये है हमारा पंचकूला। पंचकूला, ठीक है, तो पंचकूला की सीमा लगती है दो राज्यों से, एक पंजाब से और एक हिमाचल प्रदेश से, और एक हमारे यूटी से लगती है जो कि हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़, उसके साथ लगती है। और चंडीगढ़ का एरिया कितना है? वन वन फोर किलोमीटर। ठीक है, आगे है हमारा हरियाणा के ऐसे ज़िले जिनकी सीमा दो पड़ोसी राज्य के साथ लगती है, तो वो कितने हैं हमारे? पाँच हैं। कौन कौन से? सिरसा, फतेहाबाद, अम्बाला, पंचकूला और नूह। सिरसा पंजाब और राजस्थान, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और यूपी। ये ऐसे ज़िले हैं जिनकी सीमा दो पड़ोसी राज्यों के साथ लगती है। ठीक है, ये कितने ज़िले हैं? पांच ज़िले हैं हरियाणा के जिनकी सीमा दो पड़ोसी राज्यों के साथ लगती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा हरियाणा के ऐसे ज़िले जिनकी सीमा एक राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है, तो वो कितने हैं? दो ज़िले हैं, एक हमारा सोनीपत है और एक हमारा फरीदाबाद है। सोनीपत की सीमा यूपी से लगती है और फरीदाबाद की दिल्ली से लगती है। ठीक है, आगे हमारा हरियाणा का वो ज़िला जिसकी सीमा सबसे ज़्यादा अन्य ज़िलों के साथ लगती है, तो ये आपको पता है जींद, जिसको हार्ट ऑफ हरियाणा कहा जाता है। इसको हार्ट ऑफ हरियाणा इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये हरियाणा के सबसे ज़्यादा ज़िलों के साथ सीमा बनाता है। तो ये कितने ज़िले हैं? ये सात ज़िले हैं। इनमें से है फतेहाबाद, हिसार, रोहतक, सोनीपत, पानीपत, करनाल और कैथल, ये सात ज़िले हैं। और इसके बाद ये पूछ लिया जाए कि हरियाणा का सेकंड वो ज़िला जिसकी सीमा हरियाणा के सबसे ज़्यादा अन्य ज़िलों के साथ लगती है, तो वो है हमारा रोहतक। रोहतक की छः ज़िलों के साथ लगती है। और ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है कि हार्ट ऑफ हरियाणा किसे कहा जाता है, तो हमारा आंसर होगा जींद। लेकिन ये पूछ लिया जाए कि राजनीति की दृष्टि से हार्ट ऑफ हरियाणा किसे कहा जाता है, तो हमारा आंसर क्या होगा? रोहतक होगा। तो छह ज़िले कौन कौन से हैं वो देख लेते हैं। हिसार, भिवानी, चरखी दादरी, झज्जर, सोनीपत और जींद, ये हमारे छह ज़िले हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा हरियाणा के दो ज़िले जिनकी सीमा हरियाणा के सबसे कम ज़िलों के साथ लगती है। हरियाणा में ऐसे दो ज़िले हैं जिनकी सीमा हरियाणा के सबसे कम ज़िलों के साथ लगती है, तो वो है हमारा सिरसा और पंचकूला। ठीक है, तो सिरसा की लगती है फतेहाबाद के साथ और पंचकूला की लगती है अम्बाला के साथ। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी ये थी वीडियो, आपको कैसी लगी ज़रूर बताना।